Hey everyone, welcome back to the new video. My name is Gaurav and you are watching Traders Hub. In this video we are going to talk about how to make perfect levels. और हमें ये पता कैसे चले कि अब हम प्रॉफिटेबल हो चुके हैं। बहुत सारे बंदों का क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले सब कुछ डिलीट कर देता हूँ, चार्ट क्लीन कर देता हूँ ताकि लेवल बना पाऊँ आप लोगों के सामने, ठीक है। ओके, अब जो है हॉरिजॉन्टल लाइन हम ले लेते हैं। तो देखो सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाना ना एक कला टाइप की होती है जो कि प्रैक्टिस से आती है, ठीक है। अब बेसिकली सबको तो पता है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे बनता है, टच पॉइंट देख लो, सपोर्ट रेजिस्टेंस बना लो, पर सही सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाना बहुत कम लोगों के जो है सीख पाते हैं टाइम के साथ साथ, ठीक है। तो अब जैसे मैं यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल अभी बना रहा हूँ, तो मैं ये देख के नहीं बना रहा कि यहाँ पे जो लाल लाल कैंडल जो अभी लास्ट कैंडल फॉर्म हुई है उसका हाई देख के नहीं, मैं प्रीवियस भी देख रहा हूँ। और अभी मैं इस जोन को ढक लेता हूँ कि मेरा जोन कहाँ तक है, यहाँ तक जो है मेरा रेजिस्टेंस का जोन है, ठीक है। जोन भी ड्रॉ कर लिया। अब सपोर्ट बनाते हैं। यहाँ पे मेरा जो है ये मेरा सपोर्ट हो गया। अब जो है हम जो है सपोर्ट का जोन बनाएंगे यहाँ पे, तो जो है ले लेते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन, अब जोन बना लेते हैं। यहाँ नीचे तक सपोर्ट का जोन होगा, ठीक है। अब मुझे कैसे पता कि ये जोन है? देखो कुछ चीज़ें ना प्रैक्टिस से आती है। सा रे गामा पा धा नी सा, ये आप सभी को पता है, बचपन से पढ़ा है। क्या हम सब सोनू निगम बन सकते हैं इतना पता होने के बावजूद? देखो सारे म्यूजिक सारे गामा पा धा नी सा पे ही बना है, पर फिर भी हम अरिजीत सिंह नहीं बन सकते ना, प्रैक्टिस से बनेंगे ना। ऐसा तो नहीं है कि कभी नहीं बन सकते, प्रैक्टिस करेंगे हो सकता है बेटर बन जाए। तो सेम यहाँ पे होता है, आप सबको पता है सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे टच पॉइंट्स पे होता है, पर लेकिन आप ड्रॉ नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? मतलब ड्रॉ तो कर लेते हो पर परफेक्ट नहीं हो पाते, क्योंकि प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड है। वही चीज़ है, हम सबको सेम चीज़ें पता है लेवल्स के बारे में, लेवल कैसे ड्रॉ करते हैं, टच पॉइंट क्या होते हैं, पर मार्केट में रहते रहते टाइम के साथ साथ आपको समझ में आता है कि कहाँ पे ड्रॉ करना है, क्या एकदम सही पॉइंट है। अब आई मेरी बात समझ में? तो प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। हम ये हम एक ऐसा पॉइंट देखते हैं जहाँ पे मैक्सिमम कैंडल्स टच हो रही हों, भले ही एक दो कैंडल उस लेवल को आर पार हो जाएं, पर मैक्सिमम कैंडल का टच पॉइंट वो हो, इसलिए ये देख के हम बनाते हैं आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस। और जहाँ पे एक दो कैंडल आपके ऊपर नीचे आगे पीछे हो रखी होती है, वहाँ पे आपका जोन माना जाता है। तो इसीलिए मैंने ऊपर जोन बनाया है, क्योंकि कुछ कैंडल्स हमारे लेवल के बाहर निकली हैं तो वो जोन के अंदर आ गई। तो ऐसे जोन बनते हैं और सपोर्ट रेजिस्टेंस बनते हैं, ठीक है, ऐसे बनते हैं। दूसरा, कुछ बंदे कह रहे थे भाई प्रॉफिटेबल हम कैसे हों, कैसे पता चले। तो तुम्हारे लिए मेरा एक क्वेश्चन है, ठीक है। तुम्हें भूख लगती है, खाना खाने का मन करता है, तो तुम्हें कैसे पता चलता है कि तुम्हारा पेट भर गया? कैसे पता चलता है? जब पेट भर जाता है, सिंपल। तो तुम प्रॉफिटेबल बन गए हो कैसे पता चलेगा? जब प्रॉफिटेबल बन गए हो, सिंपल। जब कमाने लग गए हो, सिंपल। इसका क्या आंसर दूं भाई यार मैं? जब तुम कमाने लग जाओ हो तो मतलब बन गए तुम प्रॉफिटेबल, ठीक है। ये चीज़ होती है यार, ठीक है। अब मैंने यार यहाँ पे अप डायरेक्शन की लेनी थी और ये कैंडल जो है <laughs> देखो वॉलेटिलिटी की वजह से ऊपर चली गई, ठीक है।
और ऊपर ट्रेड ले, कोई बात नहीं। अब हम, मैं तो अब चाहूँगा कि कैंडल रेड ही बने, क्योंकि अब ये कैंडल अगर रेड बन गई तो नेक्स्ट में मेरा जो है अच्छा खासा चांस है जीतने का। ये मैं जीत गया बहुत अच्छी बात है, नहीं जीता तो नेक्स्ट में मेरा पूरा चांस है जीतने का, अच्छी ट्रेड लूँगा, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ ये ना जीतूँ मैं, देखो ऐसा भी चाहता हूँ मैं, ठीक है। तो इस तरीके से होता है, जब भी हम ट्रेड लेते हैं तो हमारी प्लानिंग होती है। अब जैसे कि मैं अप लेने वाला था, पर लेकिन क्या है, ये ट्रेड मेरी वॉल्टिलिटी की वजह से बहुत ज़्यादा गलत जगह लग गई। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे जो है अब मैं सोच रहा हूँ काश मैं इसको हार जाऊँ, क्योंकि अब मैं इसको हार गया ना तो नीचे मेरे पे और अच्छा लेवल है जहाँ पे मैं जो है अप डायरेक्शन की ट्रेड ले सकता हूँ। तो मैं चाहता हूँ हार जाऊँ। आपको जो है प्लानिंग के साथ चलना है। मैं इसको हार गया, जीत जाऊँ तो बहुत बढ़िया, हार गया तो जो है मार्टिंगल लेने के अप डायरेक्शन का, ठीक है। तो ये ख़त्म होने वाली है, अब मैं एम टी जी लेने वाला हूँ और अच्छा हुआ रेड बन गई, ऊपर जाती तो फिर कम जीतते, अब थोड़ा थोड़ा मोटा अमाउंट जीतेंगे, ठीक है। तो अब डायरेक्शन की चार ट्रेड लगा देता हूँ मैं यहाँ पे, और ऐसा करते हैं कि मैं चार और लगा देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि मुझे यहाँ पे अच्छा खासा लेवल दिख रहा है, चार और मार देते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ से ऊपर जानी है क्योंकि बहुत अच्छा लेवल है और यहाँ से ऊपर जाएगी भाई। देखो तो सपोर्ट रेजिस्टेंस जब आपको प्रैक्टिस करके अच्छे से आने लग जाए ना, कैंडल्स आपके लेवल्स फॉलो करने लग जाए, तो आप अच्छा अमाउंट ले सकते हो। रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से मुझे सौ दो सौ डॉलर की ट्रेड लेनी चाहिए कैपिटल के हिसाब से, पर मैं पाँच सौ की मार दे रहा हूँ। तो मैं पाँच सौ की इसलिए मार दे रहा हूँ क्योंकि मैंने इतनी प्रैक्टिस करी है कि मुझे मेरे लेवल्स पर भरोसा है, ठीक है। तो इसलिए कभी-कभी हम मनी मैनेजमेंट हम ऊपर नीचे कर लेते हैं क्योंकि कैपिटल भी है और भरोसा भी है। तो इनिशियल स्टेज में जब आपको नहीं आता तो भाई आपको जो है तरीके फॉलो करने चाहिए, है ना। हर चीज़ में, हर फील्ड में यही होता है भाई। बिगिनर्स को जो है तहजीब से सिखाया जाता है, जिनको आ चुका है, जो प्रो बन चुके हैं, कभी-कभी रूल्स तोड़ भी देते हैं, पर जो बिगिनर्स हैं उनको स्ट्रिक्ट रूल्स में रहना चाहिए, है ना। तो देखो ये ट्रेड हम जो है जीत जाएंगे, अब हम जो है ठीक ठाक प्रॉफिट में आ जाएंगे यहाँ पे, और दो तीन हज़ार के प्रॉफिट में तो आ ही जाएंगे। तो सिंपल यही होता है, ठीक है। अब जो है दो हज़ार डॉलर तो हो ही गया होगा मेरे ख्याल से, चेक करते हैं सबसे पहले तो आ, आपका तीन हज़ार डॉलर्स के आसपास हो चुका है, ठीक है। तो अब थोड़ी बहुत ट्रेड और लेंगे फिर चलेंगे, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि मन नहीं भरता, थोड़ी बहुत ट्रेड लेने के चक्कर में गलत ही सीन हो जाते हैं, हम सारे पैसे हार जाते हैं। तो उससे कैसे बचें? उससे ऐसे बचें कि लालच ना करें। कुछ चीज़ों के बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर होते हैं। बंदे कह रहे भाई हम प्रॉफिटेबल हो गए कैसे पता चलेगा? भाई तुम्हारे बैंक में पता चलेगा प्रॉफिटेबल हो गए मतलब प्रॉफिट में हो, सिंपल आंसर। कैसे पता चलता है कि प्यास मिट गई? जब पानी पी लिया, जब मिट गई, ये सिंपल सा आंसर है, है ना। तो ये चीज़ है। बाकी ये कैंडल अगर थोड़ी सी ऊपर जाके ग्रीन में क्लोज हो जाए मेरे येलो वाली लाइन के आसपास, तो डाउन के बड़ा मज़ा ही आ जाए यार, डाउन की ट्रेड लेने में। फिर तो फिर देखते हैं क्या होता है। बाकी अगर आपको मेरे फ्री ग्रुप में आना है ना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके पहले आपको अकाउंट बनाना है, उस पर डिपॉजिट करना है कोई भी अमाउंट, फिर मुझे मैसेज करना, मैं आपको फ्री ग्रुप में ऐड कर दूंगा। वहाँ पे डेली के सिग्नल मिलते हैं आठ से दस I T M, कभी कभी कंपाउंडिंग हो जाती है two three step, I T M signals भी मिलेंगे, सब कुछ, ठीक है। बाकी अगर आपको मुझसे सीखना है ना लाइव मार्केट में, लाइव मार्केट में ओटीसी हो, सिंपल मार्केट और लाइव मार्केट में सिखाऊंगा, प्रॉफिट करके दिखाऊंगा, ताकि आप लोग समझें कि मेंटालिटी क्या होती है ट्रेड करते समय। लाइव सीखोगे, लाइव मार्केट, रनिंग मार्केट में। तो मुझे पर्सनली मैसेज करना, वो पेड ग्रुप में आने के लिए उसकी फ़ीस है twenty five hundred for life time, ठीक है। सीख तो आप एक दो महीने में जाओगे, पर लेकिन लाइफ टाइम मेंबरशिप इसलिए क्योंकि मैं उसमें आपको सिखाता भी हूँ, मंडे टू फ्राइडे मैं लाइव ट्रेड करवाता हूँ, ठीक है। ये आपकी लाइफ टाइम के लिए रहेगी। और सैटरडे संडे मैं आपको लाइव सिखाता हूँ कि क्या करना है आपको, क्या क्या चीज़ें देख रहे हैं। तो सीख तो आप एक दो महीने में जाओगे, बाकी लाइव ट्रेडिंग लाइफ टाइम के लिए आपके पास देखो अच्छा खासा मौका है, ठीक है। बाकी आपकी मर्ज़ी, आपको जहाँ भी आना है। और ये एक अच्छा तरीका है उनके लिए जिनको जो है ज़्यादा टाइम नहीं है सीखने का और केवल डेली प्रॉफिट्स करना चाहते हैं, टाइम है नहीं सीखने का, बस ये कि एक्स्ट्रा इनकम चाहिए, तो उनके लिए भी एक सही है, किसी भी ग्रुप में आ जाओ। तो फिर यहाँ से जो है मैंने अप डायरेक्शन की ले ली है। देखो यहाँ से मैंने अप की क्यों ली, उसके पीछे का रीज़न ना ये है कि यहाँ पे एक माइनर सपोर्ट लेवल था, ठीक है। माइनर सपोर्ट लेवल देखो क्या करता है कि मतलब almost almost thirty to forty percent of the time काम करता है, ठीक है। और थर्टी टू फोर्टी परसेंट वैसे काफ़ी होता है। तुम सोच रहे हो ना ये कह रहा है थर्टी थर्टी, ये फिफ्टी भी नहीं कह रहा, थर्टी भी बहुत होता है, थर्टी फोर्टी भी बहुत होता है भाई। अगर तुम्हारा मनी मैनेज है ना तो थर्टी फोर्टी भी हो जाएगा, क्योंकि तुम उसके बाद जो है उसको मार्टिंगल के थ्रू जीत सकते हो। अगर एक टाइम के लिए ब्रेकआउट भी कंसिडर कर लें, अगर आप हार गए तो आप मार्टिंगल के थ्रू जीत जाओगे। तो माइनर लेवल्स को भी खेलने का तरीका होता है, वो सारा मैं पेड ग्रुप में सिखा देता हूँ लाइव मार्केट में, ठीक है, कि कैसे हर लेवल पे खेलें। अब देखो मैंने बंदों को देखा है पूरे पूरे दिन वेट करते हैं यार, ठीक है, पूरे पूरे दिन वेट करते हैं, कंप्यूटर खोला हुआ है, देखते हैं कब हमारा जो है यहाँ पे मौका बने और वो हो अपॉर्चुनिटी मिले। पर आप मुझे देखते हो मैं विद इन पच्चीस से तीस कैंडल्स के अंदर ही अपना काम निपटा देता हूँ, है ना। एक लेवल बनाता हूँ, बीस पच्चीस कैंडल बनती, वहीं मेरा काम निपट जाता है, क्योंकि मुझे पता है इतना बहुत है, पूरा पूरा दिन बैठने की ज़रूरत नहीं है, आप पूरे दिन और भी काम कर सकते हो। ट्रेडिंग में अगर आप बाइनरी में आ रखे हो तो लेवल बनाओ, ठीक है, तीन चार यहाँ से आपकी ले लेते हैं क्योंकि मेरे सपोर्ट के पास आ गई है, सिंपल रीज़न आपकी ले ली, सपोर्ट के पास आ गई। क्योंकि हम बाइनरी में एक मिनट की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि दिन भर कंप्यूटर खोलो और वेट करो पैटर्न बनने का, और वो भी काम ना करे तो और दिक्कत, क्योंकि एक मिनट में तो पैटर्न काम भी नहीं करते, है ना। तो इसलिए लेवल बनाओ, पिछले बीस पच्चीस तीस कैंडल के आसपास के लेवल बनाओ, निकाल लो, ईजी है। और मतलब ईजी तो नहीं है, मैं जानता हूँ कितनी मुश्किल होती है, पर मतलब आ, मतलब जल्दी हो जाएगा, टाइम कम लगेगा। ओके, तो ये अगर मेरे नीचे वाले लेवल के पास आ गई तो यहाँ से मैं जो है एम टी जी ले लेता हूँ यार अप डायरेक्शन की यहाँ से, क्योंकि शायद ये लेवल भी रिजेक्शन देगा और इसको नहीं जीते तब तो थोड़ा पंगा होने वाला है, ठीक है। देखो एक्चुअली क्या है कि अकॉर्डिंग टू माई एक्यूरेसी जो मैं हूँ, Ninety percent of the time मैं पहली बारी में जीत जाता हूँ, ninety percent of the time. Five percent of the time मैं फर्स्ट स्टेप मार्टिंगल में जीतता हूँ, ठीक है, और बाकी five percent of the time मैं सेकंड स्टेप में जीतता हूँ। थर्ड स्टेप तक की नौबत नहीं आती, मैं जीत जाता हूँ, ठीक है। तो क्योंकि मुझे मेरे बारे में ये पता है तो मैं उसी हिसाब का कैपिटल लगाता हूँ कि मैं सेकंड स्टेप तक टिका रहूँ और प्रॉफिट में आ जाऊँ। तो इसलिए मैं अभी वो कैपिटल लगाऊंगा। अगर मैं इसको हार गया तो मैं वो कैपिटल लगाऊंगा कि अगर मैं उसको जीतूँ तो मैं जीरो भी ना हूँ और प्रॉफिट में भी आऊँ। तो इस तरीके से मेरा मनी मैनेजमेंट रहता है और मेरी एक्यूरेसी रहती है। कुछ बंदे मुझे सिखा रहे हैं भाई मेरी दस में से आठ की एक्यूरेसी, नौ की एक्यूरेसी है, ठीक है भाई तुम ये करो तुम वो करो, तुम मुझे सिखा रहे हो यार, हैं। मतलब बंदे मुझे कह रहे हैं मेरी दस में से आठ के दस में से नौ की है उनकी एक्यूरेसी, तो अगर है तो तुम्हें मेरे ग्रुप में आने की ज़रूरत ही क्यों पड़ रही है? अगर तुम्हारी एक्यूरेसी दस में से दस भी है तो तुम्हें कमेंट करने की ज़रूरत भी क्यों पड़ रही है? अपना कमाओ खाओ यार, घूमो फिरो, कौन रोक रहा है तुम्हें? मुझे सिखा रहे हैं भाई आप ना अपने ना प्राइस सेक्शन पे और फोकस करो, आपकी आपकी एक्यूरेसी बढ़ सकती है। मुझे ज़रूरत ही नहीं बढ़ाने की, मैं जितना कर रहा हूँ बहुत है, इससे ऊपर तो किसी की है भी नहीं एक्यूरेसी। एक्यूरेसी एक्यूरेसी करते हैं, ठीक है। ये वाली ट्रेड हम यार कुछ पॉइंट से हार गए, मैं हज़ार हज़ार की लगा देता हूँ। अगर मैं देखो कैंडल में क्या सीन है ना कि अगर मैं ये ट्रेड हारता हूँ तो इतना मुझे पता है नेक्स्ट तो मैं गारंटीड जीतने वाला हूँ। गारंटीड क्यों? क्योंकि अभी जो रेड कैंडल बनी है प्रीवियस वो एज अ ब्रेकआउट बनी है मेरे सपोर्ट लेवल का, और रिट्रेसमेंट के लिए ऐसा खास स्पेस नहीं है कि ग्रीन कैंडल बने। अगर बन जाए तो अच्छी बात है, स्पेस नहीं है। तो अगर ये रेड बनी तो नेक्स्ट कंफर्म ग्रीन बनेगी, क्योंकि रिट्रेसमेंट होना है, गैप फिल होना है, ठीक है। मैंने अभी इसके दादा पे ट्रेड लगाई, वो मैं हारा, ये मैंने पापा पे ट्रेड लगाई है, ये भी हार जाऊंगा तो मैं पोते पे ट्रेड लगाऊंगा। तीनों में से कोई तो सक्सेसफुल हो, है ना। पोता तो हमेशा खतरनाक ही निकलता है। आपने क्रिश मूवी देखी होगी ना, जो रोहित था सबसे पहला वो ठीक ठाक था, उसका बेटा क्रिश हुआ वो और ख़तरनाक था, उसका पोता जो हुआ, जो अब हो रहा है, जो पैदा, वो बचपन में हवा में उड़ रहा है। तो देखो पोते हमेशा नाम कमाते हैं। तो नेक्स्ट ट्रेड तो कन्फर्म ही ऊपर जाएगी, ठीक है। तो इसमें हम ट्रेड लगाएंगे और नेक्स्ट ट्रेड मुझे लगता है ऊपर जाएगी, तो मैं यहाँ पे जो है पूरी लगभग आठ दस ट्रेड मार देता हूँ, रिकवरी के आसपास की रिकवरी भी हो जाए और मैं जीत भी जाऊँ अमाउंट। तो अब तो ये जीतना ही है, मैं साइड आराम से बैठ जाता हूँ तसल्ली से। इन केस मैं इसको हारता हूँ तो जो है बुरा नहीं मानना। अब देखो मैंने तीन हज़ार डॉलर के प्रॉफिट में था, अभी के अभी दो हज़ार के लॉस में आ गया। अच्छा खासा बंदा डिप्रेशन में चले जाए, हमें भी होता थोड़ा बहुत दुख, पर उतना नहीं होता क्योंकि पता है रिकवरी कर लेंगे। तो अब जो है मेरे ख्याल से अगर मैं इसको भी हारता हूँ ना तो मैं तसल्ली से चुप बैठ जाऊँगा, दो तीन दिन का ब्रेक लूँगा, फिर ट्रेड करूँगा, फिर रिकवरी भी मार दूँगा। तो हर चीज़ के तरीके हैं यार। तो मैं कह रहा था, जैसे बंदे मुझे कह रहे थे कि भाई आप ये करो आप वो करो, मेरी एक्यूरेसी तुमसे अच्छी है, तो तुम मुझसे अच्छी होती तो तुम मुझसे अच्छे होते ज़िंदगी में, मुझसे अच्छी एक्यूरेसी होती तो मुझसे अच्छे पैसे कमा रहे होते। क्यों तुम लॉस के लिए रोते रहते हो? एक्यूरेसी इतनी अच्छी है, देखो सिंपल सी बात है, कोई बंदा कह रहा है ना मैं प्रॉफिटेबल हूँ तो मतलब वो है, कोई कह रहा है मैं कमा रहा हूँ तो मतलब कमा रहा है, कह रहा है भाई मैं कमा रहा हूँ पर मैं लॉस में हूँ, ये क्या बात हो गई यार, है ना। तो मुझसे बकवासबाजी नहीं करनी, तसल्ली से अगर आता है तो करो, नहीं आता है तो शांत रहो, दूर रहो, ठीक है। तो यहाँ से मेरे ख्याल से ये ट्रेड भी हम जीत चुके हैं, अब हम प्रॉफिट में आ चुके होंगे चार पाँच हज़ार डॉलर्स के आसपास, ठीक है, पाँच या छः, छः हज़ार नौ सौ, ठीक है, बहुत है।
अब मैं रुक जाता हूँ क्योंकि अब जो है अब ज़्यादा नहीं करना चाहिए, प्रॉफिट में आ चुके हैं, लॉस भी हो सकता था पर ठीक है बच गए। बाकी फ्री ग्रुप में आने के लिए लिंक है डिस्क्रिप्शन में, अकाउंट बना के मैसेज करना, पेड में आने के लिए पर्सनली मैसेज करना। बाकी thank you for watching, like share and subscribe, thank you so much.